हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को।
बड़ी खबर, जेएसएससी सीजीएल परीक्षा की नई तिथि जारी, इस दिन लिया जाएगा एग्जाम। झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग ने सीजीएल परीक्षा 2023 की नई तारीखों का ऐलान कर दिया है। आयोग द्वारा जारी नई अधिसूचना के मुताबिक 21 और 28 जनवरी को विभिन्न जिलों में अवस्थित परीक्षा केंद्रों में परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। गौरतलब है कि पहले इस परीक्षा की संभावित तिथि 16 और 17 दिसंबर थी, लेकिन सोमवार को इसे स्थगित करने की अधिसूचना जारी की गई। बता दें कि परीक्षा के जो है अविलंब आयोजन की मांग की जा रही थी। परीक्षा रद्द किए जाने के बाद अभ्यर्थियों ने ट्विटर कैंपेन भी चलाया था। मंगलवार को भी भारतीय जनता युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने आयोग का पुतला दहन किया था। आयोग ने बताया कि परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को जेएसएससी की आधिकारिक वेबसाइट www.jssc.nic.in पर एडमिट कार्ड जल्द उपलब्ध करा दिया जाएगा। अभ्यर्थी यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। सीएम हेमंत सोरेन दुमका में बोले, केंद्र सरकार बकाया देती तो गैस सिलेंडर 500 में और पेंशन 2500 रुपए देता। दुमका की गादी कोरिया पंचायत के बड़ा ढाका मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि केंद्र सरकार 1,36,000 करोड़ का बकाया दे देती तो गैस सिलेंडर 1200 का नहीं 500 में उपलब्ध कराता, पेंशन 1000 नहीं 2500 रुपये होती। इसके अलावा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि कोई ऐसा घर नहीं जहां सरकार की योजना नहीं पहुंची है। पहले एक परिवार के सिर्फ दो बच्चियों को ही सावित्रीबाई फूले किशोरी समृद्धि योजना का लाभ दिया जाता था। अब सभी बच्चियों को सावित्रीबाई फूले किशोरी समृद्धि योजना का लाभ मिलेगा। गुरुजी क्रेडिट कार्ड राज्य सरकार द्वारा दी जा रही है, जिससे बच्चों को पढ़ने के लिए राशि दी जाएगी। आप सभी सरकार की योजना का लाभ ले। दुमका जिले में 650 करोड़ की लागत से 800 किलोमीटर ग्रामीण सड़क की स्वीकृति दी गई है, जिससे गांव की सड़कें बेहतर होंगी। पथ निर्माण विभाग द्वारा लगभग 1000 करोड़ की लागत से 650 किलोमीटर सड़क का निर्माण की स्वीकृति दी गई है। इसके अलावा 20 लाख हरा राशन कार्ड देने का कार्य राज्य सरकार ने किया है। आने वाले दिनों में उस राशन कार्ड में 1 किलो दाल भी मुफ्त दी जाएगी। सीबीएसई ने 10वीं और 12वीं परीक्षा के लिए तारीख की घोषणा की। जानिए कब से है परीक्षा। केंद्रीय बोर्ड माध्यमिक शिक्षा सीबीएसई ने परीक्षा की तारीख जारी कर दी है। कक्षा 10वीं और कक्षा 12वीं की परीक्षाएं 15 फरवरी 2024 से शुरू होंगी। कक्षा 12वीं की परीक्षाएं 2 अप्रैल तक चलेंगी। वहीं 10वीं की परीक्षा 13 मार्च को खत्म हो जाएगी। सीबीएसई अधिकारियों ने कहा है कि विद्यार्थियों की सुविधा के लिए दो विषयों की परीक्षाओं के बीच में तैयारी के लिए पर्याप्त समय दिया गया है। वहीं परीक्षाओं की डेट शीट तैयार करते समय प्रतियोगी परीक्षाओं की भी विशेष ध्यान रखा गया है। वहीं परीक्षाओं की डेट शीट तैयार करते समय प्रतियोगी परीक्षाओं का भी विशेष ध्यान रखा गया है। परीक्षा सुबह 10:30 बजे से शुरू होगी।
संयोग या साजिश 21 जनवरी को ही कैसे होगी जेएसएससी सीजीएल, सीटेट और जेपीएससी बैकलॉग की परीक्षा, उलझे अभ्यर्थी। झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग ने झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा की तारीखों का ऐलान कर दिया है, लेकिन इसमें एक पेंच है। 16 और 17 दिसंबर को प्रस्तावित परीक्षा को स्थगित किए जाने के बाद आंदोलन तेज होने लगा था और आनन फानन में जेएसएससी ने परीक्षा की नई तारीखों का ऐलान कर दिया। आयोग ने एक अधिसूचना जारी कर बताया है कि 21 और 28 जनवरी 2024 को परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, लेकिन जो है परेशानी वाली बात यह है कि इस दिन जेपीएससी सिविल सेवा बैकलॉग की पीटी परीक्षा है, वही केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा शिक्षक पात्रता परीक्षा का भी आयोजन होना है। ऐसे में सवाल है कि एक ही तारीख पर तीन परीक्षाओं का आयोजन कैसे होगा। गौरतलब है कि जेपीएससी सिविल सेवा बैकलॉग पीटी परीक्षा का आयोजन 21 जनवरी 2024 को दो पालियों में आयोजित की जाएगी। विभिन्न जिलों में केंद्र बनाए गए हैं। वहीं 21 जनवरी को ही केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन देश भर के 135 केंद्रों में किया जाएगा। इसी बीच जेएसएससी सीजीएल की परीक्षा के लिए भी 21 और 28 जनवरी 2024 की तारीख निर्धारित की गई है। इसे लेकर अब अभ्यर्थियों में बेचैनी है। दरअसल जब संयुक्त सामान्य प्रतियोगिता परीक्षा में सभी जो है प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे अभ्यर्थी हिस्सा लेते हैं, संभव है कि कई अभ्यर्थी वैसे होंगे जिन्हें सीटेट, जेपीएससी सिविल सेवा बैकलॉग पीटी परीक्षा और जेएसएससी सीजीएल परीक्षा में शामिल होना होगा। ऐसे में कंफ्यूजन है कि वे एक ही दिन में तीन परीक्षाओं में कैसे शामिल होंगे, एजेंसियां परीक्षा का आयोजन कैसे करेगी। झारखंड के 18 बालू घाटों का टेंडर फाइनल। झारखंड के 19 बालू घाटों के लिए मंगलवार को टेंडर खोला गया। इसमें कुल 18 बालू घाटों का टेंडर फाइनल किया गया, जबकि एक का एक ही बीडर होने के कारण रद्द कर दिया गया। इस टेंडर में कैटेगरी ए के 8 बालू घाट और कैटेगरी बी के 11 बालू घाट थे। इसे लेकर झारखंड राज्य खनिज विकास निगम लिमिटेड को सूचित कर दिया गया है। इससे संबंधित आगे की सभी कार्रवाई निगम ही करेगी। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। डाल्टनगंज में पेट्रोल पंप स्वाहा होने से बाल बाल बचा। 407 वैन में लगी हुई थी आग, पहुंच गया था पेट्रोल पंप। पलामू जिला मुख्यालय डाल्टनगंज शहर में मंगलवार शाम बड़ा हादसा टल गया। स्टेशन रोड स्थित एसओ पेट्रोल पंप स्वाहा होने से बाल बाल बच गया। करीब आधे घंटे के बाद फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर पहुंची और 407 वैन में लगी आग को बुझाया गया। इस क्रम में करीब दो घंटे तक Redma overbridge, station road, cooperative चौक के इलाके में जाम की स्थिति बनी रही और पास के चर्च, होटल और घरों के लोग भय के माहौल में रहे। बताया जाता है कि शाम करीब छह बजे बिहार नंबर की एक 407 वैन स्टेशन रोड स्थित एसओ पेट्रोल पंप पर तेल भराने के लिए पहुंची थी।
कर्मियों ने तेल भरने के दौरान देखा कि गाड़ी में आग लगी हुई है। इसकी जानकारी चालक और खलासी को दी तो दोनों गाड़ी छोड़कर मौके से भाग गए। ऐसे में पेट्रोल पंप के कर्मियों एवं जो है आसपास के लोगों ने बड़े हादसे को टालने के लिए तत्परता दिखाई। 407 वैन को धक्का मारकर पेट्रोल पंप से आगे कोऑपरेटिव चौक तक ले गए और संभावित खतरे को काफी हद तक टाल दिया। बर्निंग 407 वैन को पेट्रोल पंप से हटाए जाने के बाद आसपास के लोगों ने राहत की सांस ली। इस क्रम में हादसे के कारण कोऑपरेटिव चौक की जो है और की जो है ट्रैफिक रोक दी गई। रेडमा ओवरब्रिज पर घंटों जाम लगा रहा। करीब आधे घंटे के बाद फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर पहुंची और रेडमा ओवरब्रिज के ऊपर से ही जो है पानी डालकर 407 वैन में लगी आग को बुझाया। हालांकि इस क्रम में गाड़ी में ब्लास्ट भी हुआ। गाड़ी के फटने के बाद उसमें से पिसा हुआ सफेद पाउडर चारों तरफ फैल गया। जेएसएससी सीजीएल परीक्षा टली तो बोले बाबूलाल, सीएम हेमंत को राजनीतिक बेरोजगार बना देंगे युवा। जेएसएससी सीजीएल की परीक्षा एक बार फिर टल गई। इससे लेकर प्रदेश के युवाओं में आक्रोश है। मंगलवार को इस मामले पर टिप्पणी करते हुए प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने राज्य की हेमंत सोरेन सरकार को कटघरे में खड़ा किया। झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित इस परीक्षा के टलने को बाबूलाल मरांडी ने राज्य की हेमंत सोरेन सरकार की असमर्थता बताया। बाबूलाल मरांडी ने कहा कि परीक्षा के स्थगित होने के लिए एजेंसी जितनी ही दोषी सरकार भी है। बाबूलाल मरांडी ने कहा कि यह झारखंड में सरकारी नौकरी का इंतजार कर रहे लाखों युवाओं के साथ धोखा है। हेमंत सरकार की नीति और नीयत पर सवाल उठाते हुए बाबूलाल मरांडी ने उनकी नौकरी देने की मंशा पर आशंका व्यक्त की है। प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि मुख्यमंत्री ने प्रतिवर्ष पांच लाख नौकरी और बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया था। अब युवा बेरोजगार हैं, किसी को भत्ता नहीं मिला। उन्होंने कहा है कि झारखंड के युवा जल्द ही हेमंत सोरेन को राजनीतिक बेरोजगार बना देंगे। बाबूलाल मरांडी ने इस बीच मुख्यमंत्री को भ्रष्टाचार में आकंठ डूबा हुआ व्यक्ति भी कहा। धनबाद में पुलिस लाइन के दुकानदारों ने नगर निगम के खिलाफ किया प्रदर्शन। धनबाद में पुलिस लाइन के फुटपाथ दुकानदारों ने मंगलवार को नगर निगम कार्यालय पहुंचकर जमकर हंगामा किया। इस दौरान फुटपाथ दुकानदारों ने नगर निगम के खिलाफ प्रदर्शन कर जमकर नारेबाजी की। दुकानदारों का कहना है कि बीते कई वर्षों से वे लोग पुलिस लाइन के पास सड़क किनारे अस्थायी दुकान लगाकर अपना भरण पोषण करते हैं। वहीं पिछले दिनों आईआईटी आईएसएम में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के आगमन के कारण धनबाद नगर निगम के द्वारा उन लोगों से चार दिनों के लिए दुकान हटा लेने को कहा गया था। निगम के कहने पर सभी दुकानदारों ने अपनी दुकान हटा ली। अब जबकि उपराष्ट्रपति का कार्यक्रम हो गया, वे लोग फिर से दुकान लगाना चाह रहे हैं तो उन्हें रोका जा रहा है। उन लोगों का कहना है कि हमें फिर से दुकान लगाने दिया जाए जिससे परिवार का भरण पोषण सही से कर सके। वहीं इस पूरे मामले में सहायक नगर आयुक्त संतोषनी मुर्मू ने बताया कि पुलिस लाइन में नगर आयुक्त ने ग्रीन पैच निर्माण कराने का निर्णय लिया है, इसलिए वहां दुकान नहीं लगाने दिया गया। फुटपाथ दुकानदारों के लिए नगर निगम वैकल्पिक व्यवस्था करने का प्रयास कर रही है।
राज्यसभा सांसद धीरज साहू के आवासीय परिसर में जमीन के अंदर जेवर दबे होने की संभावना, मशीन से की जा रही जांच। राज्यसभा सांसद धीरज साहू के आवासीय परिसर में आयकर विभाग की टीम छापेमारी कर रही है। आयकर विभाग को सूचना मिली कि जेवरात को जमीन के अंदर रख दिया गया है। छठे दिन इनकम टैक्स की टीम के द्वारा अचानक एक मशीन लाकर धीरज साहू के कैंपस की जांच की गई है। बताया जा रहा है कि जमीन के अंदर भी काफी कुछ दबा हुआ है। बताया जा रहा है कि मशीन के द्वारा इस बात का पता चल जाएगा कि जमीन के नीचे हीरे जेवरात दबाकर रखे गए हैं या नहीं। इस मशीन से किसी भी प्रकार के धातु के होने का भी जो है पता लगाया जा सकता है। IT की टीम धीरज साहू के रांची स्थित आवास के पूरे कैंपस की गहराई से जांच कर रही है। भगवान बिरसा मुंडा की जीवनी पर बन रही फिल्म केबीसी में अमिताभ बच्चन ने लॉन्च किया पोस्टर। भगवान बिरसा मुंडा की वीरता और संघर्ष पर बनाए जा रहे फिल्म के पोस्टर की लॉन्चिंग महानायक अमिताभ बच्चन ने केबीसी के कार्यक्रम के दौरान बिग बी ने फिल्म का पोस्टर लॉन्च करते हुए जो है अभिनेता सूची कुमार बधाई दी और कहा कि भगवान बिरसा मुंडा ऐसे महान क्रांतिकारी और योद्धा थे जिन पर फिल्म बनाया जाना बहुत ही कठिन है। उन्होंने भगवान बिरसा मुंडा पर फिल्म बनाए जाने पर काफ़ी जो है प्रसन्नता व्यक्त की है। मालूम हो कि धरती आबा पर फिल्म बनाने की पूरी तैयारी कर ली गई है। साल 2024 के मार्च महीने में भगवान बिरसा मुंडा के गांव उलीहातू से फिल्म की शूटिंग शुरू करने की बात कही गई है। इस फिल्म में अभिनेता सूची कुमार भगवान बिरसा मुंडा का किरदार निभाएंगे। वहीं फिल्म के निदेशक एन राघवन हैं। भगवान बिरसा मुंडा की जीवनी से प्रभावित होकर वह फिल्म बनाने के लिए काफी गंभीर हैं। अभिनेत्री अमीषा पटेल के खिलाफ चेक बाउंस मामले में गवाह संख्या एक का प्रति परीक्षण पूरा। अभिनेत्री समेत दोनों आरोपी का जल्द हो सकता है बयान दर्ज। चेक बाउंस से जुड़े मामले में अभिनेत्री अमीषा पटेल की ओर से गवाह संख्या एक अजय कुमार सिंह उर्फ टिंकू सिंह का प्रति परीक्षण न्यायिक दंडाधिकारी डीएन शुक्ला की कोर्ट में मंगलवार को पूरा हुआ। इससे पहले सोमवार को अमीषा पटेल की ओर से गवाह संख्या एक का प्रति परीक्षण के लिए कोर्ट से समय की मांग की थी, जिस पर कोर्ट ने जो है मामले की सुनवाई मंगलवार को निर्धारित करते हुए अमीषा पटेल पर एक हजार रुपए का जुर्माना लगाया था। मंगलवार को अमीषा पटेल की ओर से जुर्माने की राशि जमा कराई गई। अब मामले में सीआरपीसी की धारा 313 के तहत चर्चित अभिनेत्री अमीषा पटेल और उनके बिजनेस पार्टनर कुणाल जो है ग्रूमर का जल्द ही इस मामले में बयान दर्ज हो सकता है। शिकायतकर्ता अजय कुमार सिंह की ओर से अधिवक्ता विजय लक्ष्मी ने पैरवी की। इस मामले में अगली सुनवाई 19 जनवरी 2024 को होगी। नाबालिग छात्र से गैंगरेप के तीन दोषियों को 20-20 साल सश्रम कारावास जुर्माना भी देना होगा। नाबालिग छात्रा से गैंगरेप करने वाले तीन दोषियों को मंगलवार को 20-20 साल सश्रम कारावास की सजा सुनाई गई है। सभी दोषियों को 20-20 हजार रुपए जुर्माना देने का भी आदेश कोर्ट ने दिया है। जनवरी 2022 में हुए इस गैंगरेप की सुनवाई रांची पॉक्सो की विशेष अदालत में हो रही थी। इसमें तीनों दोषियों इरशाद अंसारी, कुदूस अंसारी और सोहन कुमार को सजा सुनाई गई है। जुर्माने की राशि पीड़िता नाबालिग छात्रा को मिलेगी। गैंगरेप की यह घटना जनवरी 2022 में रांची के चान्हो में घटी थी। पीड़िता छात्रा के परिवार ने इस मामले में चान्हो थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई थी। सुनवाई के दौरान दोषी सोहन कुमार ने कोर्ट को बताया था कि वो छात्रा से प्यार करता था, लेकिन छात्रा उससे प्यार नहीं करती थी, इससे वो छात्रा से नाराज था। जनवरी 2022 में छात्रा अपने दो सहेलियों के साथ मॉर्निंग वॉक पर निकली थी। इसी समय तीनों दोषियों ने छात्रा को कार से अगवा कर लिया और सुनसान जगह पर ले जाकर उसके साथ गैंगरेप किया। इस क्रम में एक दोषी का मोबाइल गिर गया। छात्रा मौका देखकर उनके चंगुल से भाग निकली। प्राथमिकी दर्ज होने के बाद आरोपियों की पहचान पास के पेट्रोल पंप में लगे सीसीटीवी फुटेज के आधार पर की गई थी। धीरज साहू को इरफान का सहारा, बोले वे राजा परिवार से हैं, इतना पैसा मिलना बड़ी बात नहीं। पिछले एक सप्ताह से झारखंड, बंगाल और उड़ीसा में इनकम टैक्स की छापेमारी चल रही थी। यह छापेमारी कांग्रेस सांसद धीरज साहू के ठिकानों पर हो रही थी। एक तरफ जहां भाजपा इसे लेकर कांग्रेस पर हमलावर है, तो वहीं दूसरी तरफ जामताड़ा से कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी उनके बचाव में उतरे हैं। धीरज साहू हमारे अभिभावक हैं। आज भाजपा शोर मचा रही है कि पैसा पकड़ाया है, पैसा पकड़ाया है, उनको यह शोभा नहीं देता। धीरज साहू मजबूत परिवार से हैं, शुरू से राजा परिवार से ताल्लुक रखते हैं। जब देश गुलाम था उस वक्त भी जब देश के पास कुछ नहीं था तो उनके परिवार ने 50 लाख रुपए देश को दिया था, 40 किलो सोना दिया था। वह बिजनेस परिवार से हैं, उनका दारू का बिजनेस है और वह पूरा हिसाब अपने पैसे का दे देंगे। इनकम टैक्स जानना चाहता है उनके पैसे के बारे में तो ठीक है, वह जवाब दे देंगे और इनकम टैक्स को उनको जवाब देना भी चाहिए कि सच्चाई क्या है। भाजपा जो दुष्प्रचार कर रही है वह सही नहीं है। आप लोगों को भाजपा की मानसिकता समझनी होगी। रांची में ट्रैक्टर को तेज रफ्तार ट्रक ने मारी टक्कर, चालक ने इलाज के दौरान तोड़ा दम। एक तेज रफ्तार ट्रक ने ट्रैक्टर को पीछे से टक्कर मार दी, इससे ट्रैक्टर पलट गया और इसका चालक गंभीर रूप से घायल हो गया। चालक को इलाज के लिए अस्पताल में एडमिट किया गया, लेकिन चिकित्सकों ने कुछ देर के उपचार के बाद उसे मृत घोषित कर दिया। ये सड़क हादसा दसमफोल थाना अंतर्गत एन एच तैंतीस पर निहालगढ़ा गांव के पास हुआ है। मृतक चालक का नाम रिंकू है, उसके पिता का नाम राजेंद्र गुप्ता है। मृतक का परिवार मूल रूप से उत्तर प्रदेश के मथुरा का रहने वाला है। घटना की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और दोनों वाहनों को कब्जे में ले लिया। वहीं चालक रिंकू के शव को पोस्टमार्टम के लिए रांची भेज दिया। पुलिस व स्थानीय लोगों के सहयोग से घायल रिंकू को अनुमंडलीय अस्पताल बुंडू लाया गया। कुछ देर के इलाज के बाद चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने किया 5308 योजनाओं का शिलान्यास, कहा ग्रामीण क्षेत्र की अर्थव्यवस्था को मजबूत करना प्राथमिकता। दुमका सदर प्रखंड के हेड कोरिया पंचायत की बड़ा ढाका में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 835 करोड़ की लागत वाली 5308 योजनाओं का शिलान्यास किया। इस मौके पर उन्होंने एक सौ निन्यानवे अड़तीस लाख की पचास योजनाओं का उद्घाटन करते हुए कहा है कि राज्य में 24 नवंबर से 29 दिसंबर तक तीसरे चरण का आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम चल रहा है। झारखंड राज्य गठन के दो दशक बाद भी राज्य की जनता समस्याओं के समाधान के लिए भटक रही थी, लेकिन उनकी सरकार ने इन समस्याओं के निदान का संकल्प लिया है। सीएम ने आगे कहा है कि उनकी सरकार घर घर जाकर जन समस्याओं का त्वरित निदान कर रही है। सर्वजन pension, Guruji student credit card, Abua Awas, मुख्यमंत्री पशुधन योजना, सावित्रीबाई फूले योजना समेत कई महत्वाकांक्षी योजनाओं को धरातल पर उतारा गया है। ग्रामीण क्षेत्र की अर्थव्यवस्था मजबूत करना सरकार की प्राथमिकता है। गरीब कैदियों के वित्तीय मदद के लिए शुरू हुई गरीब कैदियों को सहायता योजना। रांची सांसद संजय सेठ को मिला जवाब। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय कुमार मिश्रा ने लोकसभा में रांची के सांसद संजय सेठ को बताया है कि गरीब कैदियों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से भारत सरकार के गृह मंत्रालय ने गरीब कैदियों को सहायता नामक एक योजना तैयार की है। इस योजना का उद्देश्य ऐसे गरीब कैदियों को राहत प्रदान करना है जो जुर्माने की राशि भुगतान करने में असमर्थ हैं अथवा आर्थिक तंगी के कारण जमानत लेने में असमर्थ हैं। लोकसभा में सांसद संजय सेठ ने अंतरांकित प्रश्नकाल में जेल में निर्धारित सीमा से अधिक समय से रह रहे कैदियों के लिए योजना, गरीब जो है कैदियों के लिए सहायता, कैदियों के लिए बनी योजनाओं के प्रभावी और निष्पक्ष जो है कार्यान्वयन, योजना के उद्देश्यों की प्रगति सहित कई मामलों पर भारत सरकार से सवाल किया था। इसी के जवाब में केंद्रीय गृह जो है राज्य मंत्री ने बताया कि गरीब कैदियों को सहायता नामक योजना को जो लागू करने के लिए जिले में एक अधिकार प्राप्त समिति गठन करने की सलाह दी गई है, जो ऐसे मामलों में कैदियों को दी जाने वाली वित्तीय सहायता और आवश्यकता का आकलन करेगी। पंडरा से लापता युवती का शव टाटी सिलवे से बरामद। रांची के टाटी सिलवे पुलिस ने टाटी सिलवे अनगढ़ा थाना सीमा से सटे सिलवे पंचायत के उलातू में नाले से युवती का शव बरामद किया है। मृतका की पहचान रांची के पंडरा ओपी क्षेत्र अंतर्गत ऑफिसर बैंक कॉलोनी निवासी मनीष मिश्रा की 18 वर्षीय बेटी जुगनू कुमारी के रूप में हुई है। परिजनों के अनुसार जुगनू की मानसिक स्थिति ठीक नहीं थी, वह चार दिनों से लापता थी, जिसका उन्होंने पंडरा ओपी में सनाहा दर्ज कराया था। स्थानीय लोगों के अनुसार संभवतः नाले में गिरने और पानी में डूबने से उसकी मौत हो गई। हालांकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने पर ही स्पष्ट हो पाएगा कि मौत कैसे हुई है। इंतजार करती रही ईडी, नहीं पहुंचे सीएम। हेमंत सोरेन ने ईडी के पास भेजी चिट्ठी, पूछा आरोपी की तरह बुला रहे हैं या जांच में सहयोग के लिए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मंगलवार को भी पूछताछ के लिए ईडी कार्यालय नहीं पहुंचे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ईडी कार्यालय चिट्ठी भेजी, जिसे सूरज नाम का कर्मचारी लेकर पहुंचा। सूत्रों की माने तो इस चिट्ठी में हेमंत सोरेन ने ईडी से सवाल किया है कि आप मुझे किस तरह बुला रहे हैं, क्या आप मुझे एक आरोपी की तरह पूछताछ के लिए बुला रहे हैं या आप इस मामले में जाँच के लिए सहयोग चाहते हैं, उस आधार पर बुला रहे हैं। पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत जो है मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन दुमका के लिए रवाना हुए। पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत मंगलवार को मुख्यमंत्री दुमका के लिए रवाना हुए। मुख्यमंत्री ईडी कार्यालय के पास से ही गुजरे। सीएम हेलीकॉप्टर से दुमका के लिए रवाना हुए। ईडी का दफ्तर एयरपोर्ट के रास्ते में है, लेकिन सीएम वहां नहीं ठहरे। सुबह से ही उनके जो है ईडी कार्यालय आने को लेकर चर्चा का बाजार गर्म था। सुबह दस बजे से ही ईडी कार्यालय के बाहर पुलिस वालों की तैनाती की गई थी। आजसू पार्टी ने चार सौ अंठानवे सदस्यीय केंद्रीय समिति का ऐलान किया। आज सामने आएंगे पदाधिकारियों के नाम। मंगलवार को हरमू स्थित पार्टी कार्यालय में आजसू के केंद्रीय प्रवक्ता डॉक्टर देवशरण भगत ने प्रेस वार्ता को संबोधित किया। डॉक्टर देवशरण भगत ने चार सौ अंठानवे सदस्यीय केंद्रीय समिति का ऐलान किया। उन्होंने बताया कि पदाधिकारियों के नाम का ऐलान बुधवार को किया जाएगा। केंद्रीय महाधिवेशन आजसू पार्टी की जो है सर्वोच्च बॉडी है, जहां नीतियां बनती है, भावी कार्यक्रम बनते हैं, संविधान में संशोधन किया जाता है और संगठन की केंद्रीय समिति और जो केंद्रीय पदाधिकारियों को नया दायित्व दिया जाता है। एसटी के बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने पर जोर। डीसी ने एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय भवन निर्माण को लेकर दिए निर्देश। उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा मंगलवार को रांची समाहरणालय सभागार में एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय के भवन निर्माण को लेकर बैठक की। बैठक में परियोजना निदेशक समेकित जनजाति विकास अभिकरण रांची श्री सुधीर बाड़ा, जिला कल्याण पदाधिकारी रांची संगीता शरण, अंचलाधिकारी लापुंग, नामकुम, नगड़ी, मांडर, बेड़ो संबंधित डीएसपी एवं संबंधित सभी जो है पदाधिकारी मौजूद थे। रांची डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय की बैठक करते हुए सभी संबंधित सभी जो है अधिकारियों को एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय के भवन निर्माण हेतु भूमि के संबंध में आ रही कठिनाइयों एवं उनके निराकरण हेतु कई दिशा निर्देश दिए। जब तक मैं हूं झारखंड पर कोई बुरी नजर नहीं डाल सकता, दुमका में बोले हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने दुमका में सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में जनसभा को संबोधित करते हुए ईडी द्वारा भेजे गए छठे समन का जिक्र किए बिना इशारों इशारों में भारतीय जनता पार्टी और केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। मुख्यमंत्री को मंगलवार को ईडी कार्यालय में पूछताछ के लिए हाजिर होना था, लेकिन वह नहीं गए। उन्होंने दुमका में आयोजित सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शामिल होना चुना। जानने योग्य बात यह भी है कि उनका काफिला तय समय पर ईडी कार्यालय के सामने से होकर गुजरा। समन की ओर इशारा करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि कुछ लोगों को लगा था कि हम आज यहाँ दुमका नहीं आ पाएंगे, उनको यह भ्रम है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारे ही समुदाय के कुछ लोग उन लोगों का दलाल बनकर हमें और हमारी सरकार को बदनाम करने का प्रयास करते हैं। बड़ी चतुराई से हमारे खिलाफ षड्यंत्र किया जा रहा है। हमारी जो है योजनाओं को बदनाम किया जाता है, जनता में भ्रम फैलाने का प्रयास किया जा रहा है। उन्होंने जन समूह से कहा है कि मैं आपके माध्यम से विरोधियों को जवाब देना चाहता हूं। आचार संहिता उल्लंघन मामला, सीएम हेमंत सोरेन के खिलाफ पीड़क कार्रवाई पर जारी रहेगी रोक। अगली सुनवाई 19 दिसंबर को। सीएम हेमंत सोरेन की ओर से सरायकेला खरसावां के आदित्यपुर थाना में दर्ज प्राथमिकी को चुनौती देने वाले क्रिमिनल रिट की सुनवाई झारखंड हाईकोर्ट में अब 19 दिसंबर को होगी। मामले में कोर्ट का अंतरिम आदेश जारी रहेगा। यह मामला मंगलवार को हाईकोर्ट के न्यायमूर्ति अनिल कुमार चौधरी की कोर्ट में सूचीबद्ध था। यह बता दें कि मामले में पूर्व में कोर्ट ने हेमंत सोरेन के खिलाफ पीड़ा कार्रवाई पर रोक लगाई है। प्रार्थी हेमंत सोरेन ने अपने खिलाफ दर्ज प्राथमिकी को निरस्त करने की मांग याचिका में की है। याचिका में कहा गया है कि वर्ष 2014 में चुनाव के दौरान वह अपनी पार्टी के प्रत्याशी के पक्ष में चुनाव प्रचार करने गए थे। उन्होंने आचार संहिता का उल्लंघन नहीं किया था। उस दौरान उन पर जो है आचार संहिता उल्लंघन का आरोप लगाते हुए प्राथमिकी दर्ज की गई थी। इस मामले की सुनवाई जो है पश्चिमी सिंहभूम की निचली अदालत में चल रही है। प्रार्थी ने अदालत में चल रही कार्रवाई पर रोक लगाने व उनके खिलाफ दर्ज प्राथमिकी को निरस्त करने की मांग की है। पूर्व उप प्रमुख कमल का हथियारबंद नक्सलियों ने किया अपहरण, गोली मारकर की हत्या। पश्चिम सिंहभूम जिले के अति नक्सल प्रभावित क्षेत्र गुदड़ी थाना क्षेत्र के रायगढ़ा में पुलिस मुखबिरी के आरोप में भाकपा माओवादी के हथियारबंद नक्सलियों ने गुदड़ी प्रखंड के पूर्व उप प्रमुख कमल पूर्ति का अपहरण कर गोली मारकर हत्या कर दी। यह खुलासा मंगलवार को शव लेकर पोस्टमार्टम करने चक्रधरपुर अनुमंडल अस्पताल पहुंचे परिजनों व ग्रामीणों ने किया। उन्होंने बताया है कि सोमवार को गुदड़ी प्रखंड के पूर्व उप प्रमुख कमल पूर्ति रायगढ़ा गांव आया और मनरेगा से निर्माण हो रहे सिंचाई कुआं का जायजा ले रहा था। तभी अचानक दो युवक उनके पास पहुंचे और कमल पूर्ति को पीछे से पकड़ लिया। उसके बाद कमल पूर्ति को हथियार के बल पर बंधक बनाकर सड़क से कुछ दूर जंगल की ओर ले गए, जहां नक्सलियों ने कमल पूर्ति की जमकर पिटाई की। इसी बीच कमल पूर्ति मौका देखकर भागने की कोशिश की तो एक नक्सली ने उसे सिर में गोली मार दी, जिससे कमल पूर्ति की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। घटना को अंजाम देने के बाद नक्सलियों ने घटनास्थल पर एक पर्चा छोड़ा, जिसमें लिखा गया था कि पूर्व उप प्रमुख कमल पूर्ति पुलिस की मुखबिरी करता है, जिसका अंजाम मौत की सजा है। नक्सलियों ने हत्या की जिम्मेदारी ली है। इधर देर शाम को पोस्टमार्टम करने के बाद शव को परिजनों के हवाले कर दिया गया। जगराओं पुलिस ने पकड़ा अंतर्राज्यीय नशा सप्लायर, झारखंड से अफीम लाकर बेचता था, एक किलो बरामद, टेलरिंग छोड़ शुरू किया काम। पंजाब के लुधियाना स्थित जगराओं में झारखंड से सस्ते भाव में अफीम लाकर बेचने वाले सप्लायर को सीआईए पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस ने आरोपी से एक किलो अफीम बरामद करने में सफलता हासिल की है। आरोपी के खिलाफ थाना सिटी में एनडीपीएस एक्ट के तहत केस दर्ज किया गया है। आरोपी की पहचान अजमुल अंसारी निवासी पत्थरघटिया दुबराजपुर झारखंड के रूप में हुई है। परमवीर अल्बर्ट एक्का गौरव रक्षा सम्मान समिति की अपील, प्रधानमंत्री करे अल्बर्ट एक्का के गांव का दौरा, सेना में नौकरी का उत्साह इन इलाकों में सबसे ज्यादा। परमवीर अल्बर्ट एक्का गौरव रक्षा सम्मान समिति ने रांची प्रेस क्लब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की, जिसमें भारत के प्रधानमंत्री से गुमला जिले के जारी में स्थित परमवीर चक्र विजेता के पैतृक गांव का दौरा करने का आग्रह किया। डॉक्टर विजय राज जो है न्यूरोसर्जन और समिति के संरक्षक सदस्य ने कहा है कि अगर प्रधानमंत्री जारी गांव का दौरा करते हैं तो समिति गुमला जिले के सभी एक पंचायतों में एक निःशुल्क चिकित्सा सेवा शिविर का आयोजन करेगी। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और रेड क्रॉस सोसाइटी के अध्यक्ष डॉक्टर शंभू प्रसाद सिंह ने कहा है कि अल्बर्ट एक्का आने वाले पीढ़ियों के लिए प्रेरणा दिया है। उन्होंने बताया है कि कैसे एक्का के साहस ने कई आदिवासी युवाओं को सेना में शामिल करने के लिए प्रेरित किया, जिससे गुमला, सिमडेगा और खूंटी जैसे आदिवासी बहुल जिलों में बेरोजगारी में कमी आई। डॉक्टर सिंह ने एक्का के जो है प्रभाव और हॉकी के दिग्गज माइकल जो है किंडो के प्रभाव के बीच समानताएं का भी जिक्र किया। सीएमओ से ईडी कार्यालय पहुंचा कर्मी, ईडी को सौंपा पत्र। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मंगलवार को पूछताछ के लिए ईडी कार्यालय नहीं पहुंचे। ईडी ने समन जारी कर जमीन घोटाला मामले में पूछताछ के लिए मंगलवार को बुलाया था। मुख्यमंत्री पूर्व निर्धारित कार्यक्रम में भाग लेने के लिए दुमका चले गए। हालांकि मुख्यमंत्री कार्यालय से एक कर्मी जरूर एक गोपनीय पत्र लेकर मंगलवार दोपहर ईडी ऑफिस पहुंचा और कार्यालय में जो पत्र सौंपा। इस पत्र के सौंपे जाने को लेकर नए समन जारी होने की चर्चा तेज होने लगी है।
इसी तरीके से झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर से अपडेट रहने के लिए आप हमारे WhatsApp चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।